सब्सक्राइब करने के बाद घंटा बजाएँ ताकि आप दूसरे।
दोस्तों, इस तरह की और भी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पास में जो घंटी है उसको प्रेस कीजिए, जिससे हमारे वीडियोस अपलोड होते ही आपकी स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। दोस्तों, कैसे आप लोग? इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा व्हाट्सएप की रिसेंटली लॉन्च किए गए यूपीआई बेस्ड पेमेंट फीचर्स के बारे में। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है शमसुज्जमान और आप देख रहे हैं सर्च फॉर टेक। दोस्तों, paytm ने पहले यूपीआई बेस्ड पेमेंट फीचर्स को लॉन्च कर दिया है और व्हाट्सएप अभी लॉन्च कर रहे हैं। तो दोस्तों, व्हाट्सएप की इस फीचर्स को लॉन्च करने से सबसे ज़्यादा कंपटीशन होगी paytm के साथ। और भी कंपनी है जिन्होंने यूपीआई बेस्ड पेमेंट फीचर्स को लॉन्च किया है, जैसे गूगल ने लॉन्च किया है तेज, फ़ोनपे। तो दोस्तों, इन सबसे व्हाट्सएप की सबसे ज़्यादा कंपटीशन होगी paytm के साथ, क्योंकि आप अगर देखेंगे paytm की अभी मंथली यूजर्स है 200 मिलियन और जो मर्चेंट्स है वो 50,000 है। तो दोस्तों, अगर दूसरी तरफ आप व्हाट्सएप के देखेंगे तो 2017 के फरवरी में एक रिपोर्ट पेश किया गया था जिसमें बताया गया था कि WhatsApp 200 million monthly active users cross कर गया है। दोस्तों, अभी 2018 के फरवरी चल रहा है, यानी एक साल पहले ही व्हाट्सएप ने 200 मिलियन यूजर्स को क्रॉस कर दिया है इंडिया में। तो अभी एक साल बाद व्हाट्सएप यूजर्स बढ़ेंगे क्योंकि दिन दिन स्मार्टफोन यूजर्स भी बढ़ रहे हैं। तो दोस्तों, व्हाट्सएप के इस पेमेंट फीचर्स के बारे में जब paytm के सीनियर प्रेसिडेंट दीपक एबोट को बोला गया तो उन्होंने बताया कि paytm व्हाट्सएप के इस नया फीचर्स को स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं व्हाट्सएप की इस नया यूपीआई बेस्ड पेमेंट फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों, अभी तक व्हाट्सएप की यूपीआई बेस्ड पेमेंट फीचर्स टेस्टिंग में चल रहे हैं, कुछ सेलेक्टेड यूजर्स को ही टेस्टिंग के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों, अगर आप लोगों के पास व्हाट्सएप की आईओएस में वर्जन 2.18.21 है तो आप लोगों को यूपीआई बेस्ड पेमेंट फीचर्स को ऑप्शन मिल जाएगा। और अगर आप लोगों के पास एंड्रॉयड में वर्जन 2.18.41 है तो व्हाट्सएप की यूपीआई पेमेंट फीचर्स आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि यूजर्स की जो डाटा है वो सेफ रहे, लीक ना हो, और जो बैंकिंग सिस्टम में मनी ट्रांसफर होगा वो भी सिक्योर तरीके से है, इसलिए अभी तक टेस्टिंग चल रहा है, कुछ सिलेक्टेड यूजर्स को ही टेस्टिंग के लिए मिल रहा है। जब सब कुछ ठीक रहेगा तो पूरी तरह सभी यूजर्स के लिए लॉन्च कर दिया जाएगा। दोस्तों, मेरे डिवाइस में अगर ये ऑप्शन मिल जाता है तो जल्दी से आप लोगों को दिखाने की कोशिश करूंगा, इसलिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए। तो दोस्तों, उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए, जिससे हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर आ जाएगी। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।